दोस्तों, मानसून की पहली बारिश गिर चुकी है और लगभग सभी जगहों पे मानसून आ चुकी है। अगर कुछ जगहों पे नहीं आई है तो दो चार दस दिन में आगे आ जाएगी। आप सभी को पता है कि बारिश का पानी पौधों की नेचुरल ग्रोथ के लिए बहुत ही ज़्यादा लाभदायक होता है। ऐसे में जो पौधे हमारे अभी तक ग्रोथ नहीं कर रहे थे, उनमें भी ग्रोथ आनी शुरू हो जाती है। तो जो पौधा है, जिस पौधे के बारे में आज हम बात करने वाले हैं, वो है हमारा गुलाब का पौधा। और जो मानसून जो है गुलाब के लिए और भी ज़्यादा ज़रूरी इसलिए हो जाता है क्योंकि मानसून के जाने के बाद गुलाब का फ्लावरिंग सीजन स्टार्ट हो जाता है। सर्द, पूरी सर्दियाँ गुलाब काफ़ी अच्छे से फ्लावरिंग करता है। तो अभी से अगर हम इसकी केयर करेंगे, अभी से इसको सेप देंगे, इसको बुसी बनाएँगे तो हमारा जो गुलाब का पौधा है वो पूरी सर्दियाँ हमें काफ़ी अच्छे से फ्लावरिंग देगा। तो इसके लिए हमें क्या करना है, इसकी प्रूनिंग, ट्रिमिंग और साथ में कंपोस्टिंग, कैसे इसकी केयर करनी है पूरे बारिश, ताकि हमारे पौधे में काफ़ी अच्छे से ग्रोथ हो और उस ग्रोथ पे हमें ढेर सारे फूल सर्दियों में मिलते रहें। देखिए, हमने अपने एक पौधे पे इसकी ट्रीटमेंट, इसके केयर शुरू भी कर दी है। बाकी पौधों पे जो है वो हम अब कर रहे हैं, तो हमने इसको सोचा कि आप लोगों के साथ भी साझा कर लिया जाए। तो दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करने के लिए हम आपको पहला जो सबसे मेन चीज़ होती है वो बताते हैं। जब भी आपके यहाँ बारिश का मौसम शुरू हो गया है तो आपको जो सबसे पहले देखने की चीज़ होती है वो आपको गमले की मिट्टी चेक करनी है। मिट्टी में पानी ड्रेन आउट हो रहा है कि नहीं हो रहा है। मिट्टी में पानी रुकना नहीं चाहिए, ड्रेन होना चाहिए। जब भी आप वाटरिंग करें तो पानी ड्रेन हो जाना चाहिए। तो इसके लिए दो चीज़ जरूरी चीज़ें होती हैं। एक तो मिट्टी की आपको गुड़ाई करना है, साथ में जो खरपतवार है, वीड्स हैं, उन्हें निकालते रहना है। आपको चेक करना है इसमें कोई स्नेल्स वगैरह और फंगस तो कहीं नहीं लग रही है, चींटियों ने घर तो नहीं बना रखा है। अगर ऐसा है तो आप इसमें हल्दी पाउडर या राख का यूज कर सकते हैं, जिससे कि स्नेल्स या चींटियाँ ये गमले से दूर जाएं और रूट्स को डैमेज ना करें। साथ में जो मिट्टी में पानी रुकता है उसके लिए आपको हर 10 से 15 दिन में गुड़ाई करते रहना है गमले की मिट्टी की, जिससे क्या होता है मिट्टी की ऊपरी सतह जो है वो भुरभुरी रहती है, तो जो पानी इसमें बारिश का गिरता है तो वो नीचे ड्रेन आउट होता रहता है। पानी लगना नहीं चाहिए गमले में, वरना लगेगा तो फंगस पैदा होगी। अब गुड़ाई करने से पहले मैंने आपको दिखाऊं, जैसे ये जो खरपतवार हैं, सूखी पत्तियां हैं, इन्हें आपको निकालते रहना है और ड्रेनेज होल को भी चेक करना है कि कहीं ब्लॉक ना हुआ हो। अब इसके बाद आते हैं हम दूसरे टॉपिक पे। क्या है दोस्तों कि जब हमारा पौधा ग्राफ्टेड होता है, गुलाब का पौधा, तो आपको देखना है जो ग्राफ्टेड पोर्शन होता है, ये ग्राफ्टेड एरिया है हमारे गुलाब के पौधे का, तो जितनी भी इसमें ग्रोथ है वो हमें इस ग्राफ्टेड पोर्शन से ऊपर से लेनी है। अगर इसके नीचे कोई ग्रोथ आपको नजर आए तो उसे आप तत्काल रिमूव कर दीजिए। वो सकर्स होती हैं और सकर्स में कभी फूल नहीं आते हैं, बहुत ही लंबी लंबी ब्रांचेज, वो सारी एनर्जी पौधे की ले लेते हैं मिट्टी में से और उसमें फ्लावर्स नहीं आते हैं लंबी। वो देसी जो रूट्स होती हैं उनकी वैरायटी होती हैं और वो बहुत लेगी लेगी सी होती हैं, पर उसमें फ्लावर्स नहीं बनते और बनते हैं तो काफ़ी छोटे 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 बनते हैं।
तो सकर्स को हमें देखते रहना है, उन्हें रिमूव करते रहना है। किसी भी पौधे में हमें सकर्स को नहीं रखना है। अब दोस्तों इसके बाद आते हैं हम तीसरे नंबर पे। तीसरे नंबर पे क्या होता है दोस्तों, हमें ट्रिमिंग करनी है इसकी, गुलाब के पौधे की प्रूनिंग, ट्रिमिंग। अगर आपका पौधा काफ़ी ज़्यादा बड़ा हो गया है और उसमें ब्रांचेज जो ड्राई हो रही हैं, जो लीव्स सूख रही हैं, जो फूल बन के झड़ चुके हैं, सूख रहे हैं, इन सबको आपको हटाना है। तो हम इसको हटा लेते हैं। दोस्तों ये देखिए, ये प्रूनिंग करने के बाद हमारे पौधे कुछ इस तरह से दिख रहे हैं, जिसमें से हमने सभी डेड लीव्स जो हैं, जिनमें कोई फंगस थी, कोई बीमारी थी, किसी वजह से ख़राब थी, तो उन्हें सबको हमने हटा लिया है और पौधों की ट्रिमिंग कर दी है। हमने सॉफ्ट ट्रिमिंग ट्रिमिंग करी, हार्ड ट्रिमिंग नहीं करी है, क्योंकि अभी हमारे पौधों में देख सकते हैं ऑलरेडी ग्रोथ स्टार्ट हो चुकी है, नई ग्रोथ बननी हो, शुरू हो चुकी है, तो इसे हमने छोड़ दिया है। इसलिए हमने सॉफ्ट सॉफ्ट प्रूनिंग की ताकि ये ग्रोथ काफ़ी अच्छे से डेवलप करेंगी। तो सभी पौधों में हमने ट्रिमिंग कर ली है और मिट्टी की गुड़ाई कर ली है। अब जो अगला स्टेप आता है दोस्तों, वो आती है कंपोस्टिंग की। अब कंपोस्टिंग में मैं आपको दिखाता हूँ। मैं दो तरीके से कंपोस्टिंग करता हूँ, जिसमें ये आप जो देख रहे हैं ये कंपोस्ट हैं जो मुझे इस मिट्टी में देनी है। इससे पहले आपको क्या करनी है मैं आपको दिखा दूं। इस प्रकार से कोई एंजाइम हो आपके पास तो आप इसे इस कंपोस्ट को देने से पहले करीब तीन से चार दिन पहले इसे यूज करें। इसको यूज करने से क्या होता है दोस्तों, मिट्टी की जो कार्य प्रणाली होती है वो काफ़ी अच्छे से बूस्ट होती है, ग्रोथ होती है उसमें। इसको देने के दो तीन दिन बाद जब हम इस प्रकार से कंपोस्ट देते हैं तो मिट्टी जो है इस कंपोस्ट को काफ़ी अच्छे से ग्रहण करती है और उससे पौधों को, रूट्स को काफ़ी अच्छे से लाभ मिलता है। तो अब दोस्तों इसके बाद मैं आपको बताऊं जो कंपोस्ट हमने ली है, इसमें ये वर्मी कंपोस्ट, बोन मील, साथ में नीम खली। नीम खली बहुत ही ज़रूरी है, मा, मानसून में आपके पौधों में मिट्टी में फंगस लगने से भी बचाएगी, साथ में इसकी न्यूट्रिशन वैल्यू भी काफ़ी अच्छी होती है। इसके अलावा गुलाब को जो सबसे ज़्यादा पसंद होता है वो है एप्सम सॉल्ट। गुलाब को आप सभी को पता है थोड़ी क्षारीय मिट्टी पसंद होती है, तो ये सभी चीज़ों को हम आपस में मिक्स कर लेंगे। तो दोस्तों हमने मिक्स कर ली है ये जो कंपोस्ट हमने रेडी की हुई है, और इस कंपोस्ट को अब हमें जितने भी हमारे गुलाब के पौधे हैं सभी में मिट्टी में इस प्रकार से मिला देना है। बारह इंच का हमारा पॉट है, इसमें हम एक एक गमले में दो मुट्ठी ये कंपोस्ट मिलाएंगे और इसको कम गमले में डालने के बाद मिट्टी में अच्छे से मिला देना है, मिक्स करना है। और मिक्स करने के बाद फिर हम इसमें कर देंगे वाटरिंग। वाटरिंग की दोस्तों बहुत ही ख्याल रखने की चीज़ है कि मानसून में वाटरिंग आपको तभी करनी है जब कम से कम दो दिन तक आपके यहाँ बारिश ना हुई हो, क्योंकि मिट्टी ऑलरेडी गीली होती है, और गीली मिट्टी में अगर आप वाटरिंग करेंगे तो पौधे जो है रूट रॉट होगा, फंगस पैदा होगा, ख़राब होगा। तो आपको ध्यान रखना है कि वाटरिंग तभी करें। अभी हमने देखिए मिट्टी गीली थी हमारी, हम इसमें अभी फ़िलहाल वाटरिंग नहीं करेंगे। अगर मिट्टी हमारी ड्राई होती तो वाटरिंग करते। अब एक चीज़ और जो ध्यान देने वाली है, जो ग्राफ्टेड पोर्शन होता है, इसको आपको ध्यान रखना है कि कभी भी इसको मिट्टी नहीं लगनी है। अगर मिट्टी लगेगी तो ग्राफ्टेड पोर्शन वहाँ से ख़राब होगा, साथ में आपका पूरा पौधा खराब हो जाएगा। तो इस प्रकार से हमने सभी पौधों में इस कंपोस्ट को दे देना है। अब इसके बाद दोस्तों बात करते हैं कि जो बारिश से नुकसान होता है उससे हमें पौधों को कैसे बचाना है। तो उससे बचाने के लिए मैंने पहले भी आपको बताया कि हल्दी पाउडर या इस प्रकार से देखिए वुड ऐश, इसका यूज कर सकते हैं आप। हल्दी पाउडर को आप मिट्टी में मिला सकते हैं, जिससे कि जो स्नेल्स हैं या चींटियां हैं ये नहीं आएंगी, और साथ में कोई फंगस होगा तो वो भी पनप नहीं पाएगा। वही काम आप राख को भी कर सकते हैं, इसमें मिट्टी में मिला सकते हैं, साथ में आप राख का स्प्रिंकल भी अपने पौधों पे कर सकते हैं, जिससे पत्तियों पे भी कोई बीमारी हो, फंगस हो तो वो नहीं लगेगी। पर मैं दोस्तों इसके अलावा मैं बताऊं आपको कि आप इसके अलावा जो तीसरा चीज़ फंगस और मानसून में होने वाली बीमारियों से बचाने के लिए तीनों में से कोई भी एक चीज़ कर सकते हैं। आप किसी भी फंगिसाइड पाउडर का, जैसे मैं साफ यूज करता हूं, आप ट्राइकोडर्मा चाहें तो यूज कर सकते हैं। एक लीटर पानी में इस प्रकार से करीब दस ग्राम घोल ले। घोलने के बाद ये जो आपका घोल तैयार होता है, इसे आप मिट्टी में भी दे सकते हैं और पौधों पे स्प्रे भी कर सकते हैं। अब मिट्टी में आप पंद्रह दिन में एक बार मानसून सीजन में ज़रूर दें, और पौधों पे स्प्रे कब करना है तो उसके लिए मैं बताऊं, जब आपके पौधे पे पत्तियां आने लग जाए ना, ग्रोथ हो जाए, ये जो नई नई ग्रोथ दिख रही है आपको, नई सूट्स दिख रही हैं, जब इनमें पत्तियां बन जाएं और इस प्रकार से देखिए पत्तियां मैच्योर होने लग जाएं, तब आपको इसमें स्प्रे करना है। तो आप इसी मिक्सचर को जो हमने ये घोल तैयार किया हुआ है, इसी को आप स्प्रेयर बोतल में भर के पौधे के ऊपर काफ़ी अच्छे से पत्तियों पे स्प्रे कर दीजिए, जिससे कि मानसून में जो पत्तियों पे पानी जमा होता है या फिर और भी कोई पत्तियां सड़ती हैं पानी से, तो उसकी वजह से कोई फंगस नहीं आएगा, कोई बीमारी पैदा नहीं होगी। तो ये ज़रूरी टिप्स थे जिन्हें कि आपको फॉलो करना है। और इसके अलावा मैं आपको एक चीज़ बताऊँ कि जितनी आप फुल आउटडोर्स में रखिए इसे, पूरी तरह से बारिश का पानी गमले में जाने दीजिए और सनलाइट जितनी भी मिले पूरी तरह से पौधे पे लगनी चाहिए, तभी आपका पौधा काफ़ी अच्छे से ग्रोथ करेगा और सर्दियों में फ्लावरिंग के लिए काफ़ी अच्छे से रेडी हो जाएगा। तो दोस्तों अगर वीडियो पसंद आई हो, जानकारी अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को शेयर कर दें, और अगर कोई आपके पास सवाल हो, सुझाव हो मेरे लिए, तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें, आगे हम उसे ज़रूर फॉलो करेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद।